नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुंडली के खाना नंबर दस के बारे में। तो टाइम वेस्ट किए बगैर हम लोग चलते हैं खाना नंबर दस के ऊपर। तो दोस्तों, इस चार्ट में आपको जो हाउस हाईलाइटेड दिख रहा है ये है कुंडली का खाना नंबर दस। तो खाना नंबर दस जो है वो किन किन चीजों को रिप्रेजेंट करता है दोस्तों? खाना नंबर दस जो है वो आपके बिजनेस को रिप्रेजेंट करता है, आपके किसी भी तरह के प्रोफेशन को रिप्रेजेंट करता है, आपके फादर का प्रोफेशन जो भी है वो भी टेंथ हाउस से देखा जाता है, और ये आपका वर्क सेक्टर भी है, आपके काम का दायरा भी है कि आप कितने बड़े या कितने छोटे दायरे में आप काम करते हो। दोस्तों, आपका जो भी बिजनेस होता है वो होता है खाना नंबर दस से या शनि से देखा जाता है। अब दसवां घर जो है वो शनि का इंडिविजुअल हाउस होता है। शनि का घर होने की वजह से अब शनि मजदूर होता है और मजदूर होने के नाते यहाँ पर टेंथ हाउस को डबल पावर का कंसिडर किया जाता है। डबल पावर का कंसिडर करने से मतलब क्या है कि हर इंसान अपने घर में रेस्ट मोड में रहता है, लेकिन ऑफिस आते ही हर इंसान मैक्सिमम वर्क लोड चाहता है कि उसको ज्यादा से ज्यादा काम मिले। दुकान हो, ऑफिस हो, फैक्ट्री हो, कुछ भी हो, वो हर इंसान कारोबार के वक्त मैक्सिमम वर्क लोड को डिमांड करेगा। अब यही एक मजदूर या शनि की खासियत होती है कि वो काम चाहता है। दोस्तों, टेंथ हाउस इसलिए डबल पावर का है। अब टेंथ हाउस जो है वो प्रोफेशन होने के नाते किस्मत की बुनियाद मानी जाती है, यानी जितना ज्यादा आप अपनी लाइफ में पैसा कमाते हो, जितना ज्यादा आप प्रोफेशनली स्ट्रांग होते हो, उतनी ज्यादा आपकी किस्मत स्ट्रांग मानी जाती है। और जितना ज्यादा आप रिच हो उतना ही बड़ा आपका लेवल होगा। और रिच होना, अमीर होना, पैसा कमाना, वो सब का सब आपके प्रोफेशन या आपके वर्क सेक्टर से आना है, कारोबार से आना है। इसलिए टेंथ हाउस कुंडली का मेन फोकस करने वाला घर माना जाता है। दोस्तों, टेंथ हाउस जो है वो किन किन ग्रहों के साथ कनेक्ट होके काम करता है, तो उसके लिए हम लोग देखते हैं। मैं यहाँ पर लिखता भी जाऊंगा, I hope आप लोग नोट करते जाएंगे। टेंथ हाउस का जो प्लेनेट होता है ना, ये हमेशा पांच, छह और दसवें घर में बैठे हुए ग्रहों को, इन हाउसेस का हमेशा आपस में लड़ाई होनी ही होनी है।
यानी पांच, छह और दस के घर में, यानी मैं इसको एरो से भी आपको दिखा देता हूं, इन हाउसेज में जो भी प्लैनेट्स होंगे उन प्लैनेट्स का हमेशा आपस में झगड़ा रहना ही रहना है, चाहे कुछ हो जाए। लेकिन इसमें एक कंडीशन होती है, अगर नाइन्थ हाउस में सन या नाइन्थ हाउस में मून आ गया, यानी नाइन्थ हाउस में अगर सूर्य या चंद्रमा में से कोई एक प्लैनेट बैठ गया, तो इनकी प्लेसमेंट की वजह से आपका पांचवें घर का प्लैनेट इस पांच छह दस की लड़ाई से बच जाता है। इस रूल को हमेशा ध्यान में रखिएगा, ये बहुत ही हिडन और टिपिकल रूल है जो कई बार दिखाई नहीं देता। दूसरा रूल जो होता है, टेंथ हाउस का प्लैनेट हमेशा सेकंड हाउस के प्लैनेट से जागता है और फोर्थ हाउस का प्लैनेट भी टेंथ हाउस में अपना असर डालता है। आप यूं भी कह सकते हो कि चौथे घर की वजह से भी दसवें घर का प्लैनेट एक्टिवेट होता है। अब इन दोनों में फर्क है। फर्क क्या है कि दसवां घर जब दूसरे से जागेगा तो it means कि दूसरा घर पैसे का है, दसवां प्रोफेशन का है, तो पैसा लगा के कारोबार किया या कारोबार करके पैसा कमाया, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। लेकिन जब फोर्थ हाउस से एक्टिवेशन की बात आती है तो it means कि इसका असर क्या आएगा, इसके असर में डिफरेंस है। वो ये है कि आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंगली कारोबार कर रहे हैं और कारोबार करके अपना घर, सुख, फैमिली, इन सब चीजों को मैनेज कर रहे हैं। तो हर रूल के अकॉर्डिंगली डिफरेंट प्रिडिक्शन जो है वो क्रिएट होती है। अब उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है कि टेंथ हाउस का जो हमारा प्लेनेट है वो अच्छा है कि बुरा है। इस चीज को देखने के लिए आपको एक अलग टिपिकल रूल से गुजरना पड़ता है। टेंथ हाउस में अगर कोई प्लेनेट है और आठवें घर में कोई प्लेनेट आ जाए तो टेंथ हाउस का प्लेनेट डबल खराब माना जाता है। सेम टाइम पे अगर सेकंड हाउस में कोई प्लेनेट आ जाए तो टेंथ हाउस का प्लेनेट डबल स्ट्रॉन्ग या एक्टिवेटेड माना जाएगा। लेकिन टेंथ हाउस में आपस में जो प्लैनेट्स बैठे होंगे उनकी इंडिविजुअल एनर्जीज भी मैटर करेंगी। नेक्स्ट स्टेप आता है, अगर आठ और दो इन दोनों हाउसेज में प्लैनेट्स बैठे हुए हों तो पहले आधे समय के लिए अच्छा असर आएगा और उसके बाद आधे समय के लिए बुरा असर जरूर फेस करना पड़ेगा। नेक्स्ट स्टेप आता है, अगर आठ और दो दोनों खाली हों तो थर्ड हाउस का प्लैनेट कंसिडर करेंगे। अगर थर्ड हाउस अच्छा है तो टेंथ हाउस डबल पावर का अच्छा माना जाएगा, अगर थर्ड खराब है तो टेंथ हाउस डबल बुरा माना जाएगा। अब आठ दो तीन भी अगर खाली मिल जाए तो फिफ्थ हाउस के प्लैनेट को देखेंगे। फिफ्थ हाउस का प्लैनेट अगर अच्छा तो टेंथ हाउस डबल अच्छा, अगर फिफ्थ खराब तो टेंथ डबल खराब। अगर फिफ्थ हाउस भी खाली मिले तो हमें इलेवेंथ हाउस को देखना होता है। इलेवेंथ हाउस सेम कि अगर अच्छा तो टेंथ हाउस भी अच्छा, अगर इलेवेंथ खराब तो टेंथ भी खराब। तो अब इलेवेंथ हाउस मान लो आठ, दो, तीन, पांच, ग्यारह, ये सब अगर हमें खाली मिल रहे हैं तो फिर टेंथ हाउस को अच्छा बुरा चेक करने के लिए फैसला होगा शनि की हालत पर। यानी जैसा कुंडली में शनि, अगर शनि अच्छा है तो टेंथ हाउस डबल अच्छा, अगर शनि खराब तो टेंथ हाउस डबल खराब। आप इस रूल को क्लब नहीं करना कि एंड में आप ऑलरेडी ऑटोमेटिकली शनि ही देख लो कि टेंथ अच्छा है, शनि अच्छा तो टेंथ अच्छा हो गया, ऐसे नहीं। हमें सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट और इस जो जो इसका पूरा तरीका है, जो भी मैंने बताया कि दस के लिए पहले आठ, फिर दो, फिर तीन, पांच, ग्यारह, इनको देखने के बाद अगर ये सब खाली है तो शनि देखना है। इसी रूल को फॉलो करना है, अपने अकॉर्डिंगली मैनेज नहीं करना। अब इसके बाद अगर टेंथ हाउस में आपस में लड़ने वाले दो या दो से ज्यादा ग्रह बैठे हुए हों तो अंधी कुंडली बन जाती है, और अंधी कुंडली की जो तासीर होती है वो शनि जैसी होती है। तो शनि सॉरी अंधी कुंडली की जो तासीर होती है वो चंद्रमा जैसी होती है, और चंद्रमा अगर कुंडली में अच्छा तो अंधी कुंडली का रिजल्ट अच्छा, अगर चंद्रमा खराब तो अंधी कुंडली का रिजल्ट खराब हो जाएगा। यहां पर मींस का इसका मीनिंग क्या है कि अंधी कुंडली वाला शख्स जो है वो मल्टीपल प्रोफेशंस करता है। अगर चंद्रमा अच्छा है तो मल्टीपल प्रोफेशंस में से वो अच्छे पैसे कमाएगा, और अगर चंद्रमा खराब है तो अंधी कुंडली वाला इंसान अलग अलग प्रोफेशंस में भटकता फिरता है। अब टेंथ हाउस का जो प्लैनेट है वो बारहवें घर के प्लैनेट के ख्वाब देखता है। यानी जब भी आप अपने प्रोफेशनल सेक्टर में होते हैं, आपको पैसे मिलते हैं, तो आप बारहवें घर के ख्वाब देखते हो। मींस कि आपने अपने खर्चे निकालने के बाद अपनी लग्जरीज जनरेट करनी होती है। तो अपनी लग्जरीज को जनरेट करने के लिए दसवें से जब पैसे आएंगे तभी लग्जरी जनरेट हो पाएगी। इसलिए टेंथ हाउस में जो भी प्लैनेट है वो आपके प्रोफेशन पे तो असर डालेगा ही डालेगा, लेकिन बारहवें घर में जो भी प्लैनेट है उस प्लैनेट के रिगार्डिंग लग्जरीज आपकी जनरेट होती हैं। तो ये कुछ रूल्स हैं जो कि टेंथ हाउस के हैं, जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। I hope आपको ये पसंद आए होंगे, और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। Thank you very much.